ज्यादा मार्जिन वाले कुछ प्रोडक्ट्स जिन पर बहुत मार्जिन मिलता है लेकिन कुछ प्रोडक्ट्स जैसे की साबुन इस पर बहुत कम मार्जिन मिलता है तो चलिए आज जानते हैं कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स के बारे में जिन में हमें बहुत ज्यादा मार्जिन मिलता है किराना में profit margin सबसे ज़्यादा local products में ही मिलता है local products जैसे कुरकुरे में branded कुरकुरे मतलब हल्दी राम बगेरा के अलावा जो local कुरकुरे आते हैं उन में profit margin branded से ज्यादा होता है अगर हम branded product जैसे की हल्दी राम की भाद करें तो ये आपको 55 रुपे में 12 packets मिलते हैं इसमें फाइदा कम होगा क्योंकि ये branded product है branded के मुकाबले non branded product में ज्यादा profit है अगर आपको अपने business में profit कमाना है तो आप भी non branded product अपनी दुकान में रखें daily need के products जैसे की washing powder ये एक ऐसा product है जो कि बहुत चलता है इनकी बात करें तो इनमें कुछ branded product जैसे घड़ी इसमें फाइदा कम है वहीं अगर आप कोई local company का washing powder देखें तो उसमें फाइदा ज्यादा है और सिर्फ आपको ही नहीं ये customer को भी सस्ता पड़ता है साफ एक्सल में और कम margin मिलेगा मतलब कि जितना बड़ा brand उतना ही कम margin होगा चाय की पत्ती के अगर बात करें तो इसमें भी वही है कि red label, tartati जैसी branded companies की चाय के मकाबले आपको non-branded products में ज़्यादा होगा तो इस तरह ध्यान रखें कि अपने किराना store में branded product तो रख नहीं है क्योंकि उनकी demand हमेशा रहती है लेकिन साथ ही साथ non-branded products भी रखें कई customer branded लेना पसंद करते हैं पर कई ऐसे भी हैं जो non-branded products लेते हैं ऐसे में आप दोनों products को अपनी दुकान में रखें याद रखें, non-branded में मुनाफ़ा ज्यादा है अपनी दुकान में हर तरह का सामान रखें अगर customer कोई भी सामान मांगे जो अभी दुकान में नहीं है तो उसे कहीं लिख लें और बात में उसे ले आएं तो आज के इस वीडियो में हमने आपको उन products के बारे में बताया जिन में profit ज्यादा होगा तो आप भी अपनी दुकान में मुनाफ़ा कमाने के लिए इन products को ज़रूर रखें अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक और शियर करें और ऐसे और business tips के लिए हमें comment करके ज़रूर बताएं ओके credit, business ओके है